उधारण 16 एक त्रिभुच ABC में कोण A बराबर X अंश, कोण B बराबर 3X अंश और कोण C बराबर Y अंश है यदि 3Y अंश रिण 5X अंश बराबर 30 अंश हो तब सिद किजिए कि यहाँ एक समकोन त्रिभुच है हल त्रिभुच ABC में तीनों कोणों के मान के मान क्रमशा कोण A बराबर X अंश, कोण B बराबर 3X अंश वा कोण C बराबर Y अंश है चूंकि त्रिभुच के तीनों अंता कोण अंता कोणों का योग 180 अंश होता है इसलिए कोण A धन कोण B धन कोण C बराबर X अंश अंश कोण A कोण B कोण C के मान के मान रखने पर रखने पर A का मान हमारे पास दिया है X अंश तो हमने कोण A की जगा में X अंश रखा धन कोण B का मान हमारे पास दिया होगा है 3X अंश तो हम यहां 3X अंश लिखेंगे कोण B के इस्थान पर धन यह कोण C का मान Y अंश है तो यह Y अंश बराबर X 18 अंश यह खन कोण B धन कोण C बराबर X 18 अंश एक्सो असी अंच, कोने एक्स अंच धन, कोन भी तीन एक्स अंच धन, कोन सी वाय अंच बराबर एक्सो असी अंच या एक्स अंच धन तीन एक्स अंच बराबर चार एक्स अंच धन वाय अंच बराबर एक्सो असी अंच या चार एक्स को हम पक्षांतर करेंगे दाय पक्ष में तो हमें प्राप्थ होंगा य अंच बराबर 180 अंच रिण 4 एक्स अंच यह हमारा समीकरण एक इसको हम समीकरण एक मानते हैं दिया है दिया है तीन वाइ तीन वाइ अंच रिण 5 एक्स अंच बराबर 30 अंच इसे हम जो दिया है उसे हम समीकरण दो मानते हैं समीकरण समीकरण एक से एक से वाइ का मान वाइ का मान दो में रखने पर दो में रखने पर समीकरण दो जो है हमारे पास तीन वाइ अंच रिण 5 एक्स अंच बराबर 30 अंच है यहां पर हम यह तीन का तीन हुआ और य के स्थान पर हम 180 अंच रिण 4 एक्स रखेंगे कोश्टक को बंद कर दिया गया रिण 5 एक्स अंच बराबर 30 अंच यह कोश्टक को खोलने पर हमें प्राप्त होंगा तीन गुड़ी 180 अंच रिण 3 गुड़ा 4 एक्स अंच रिण 5 एक्स अंच बराबर 30 अंच यह 3 गुड़ी 360 अंच हुआ पारा 540 अंच रिण 3 गुड़ा 4 एक्स अंच बराबर 3 चौग 12 एक्स अंच रिण 5 एक्स अंच बराबर 30 अंच आगे देखते हैं हमने देखा 540 अंच रिण रिण 12 एक्स अंच रिण 5 एक्स अंच बराबर 30 अंच यह रिण 12 एक्स अंच रिण 5 एक्स अंच को हम जोड़ेंगे तो रिण रिण सत्रा एक्स अंच बराबर 30 अंच 540 अंच का पक्षांतर करने पर रिण 540 अंच यह रिण 17 एक्स अंच बराबर 30 रिण 540 अंच बराबर 500 रिण 510 अंच दोनों पक्षों में रिण 1 का हम जब गुणा करेंगे तो हमें प्राप्तों का 17 एक्स अंच बराबर 510 अंच यह एक्स अंच बराबर 510 अंच बता 17 अंच यह एक्स अंच बराबर 510 अंच बता 17 अंच में 727? कावन तो 3 और यह शून bulbा नह शून, आश अंच थीष़़ß रिण पराप्त हुआ X का मान X ग एक्स के मान को समीकरण एक में रखने पर रखने पर समीकरण एक जो है हमारा था य अंच बराबर एक्स और सी अंच रिन चार एक्स अंच या य अंच बराबर एक्स और सी अंच रिन चार और एक्स के स्थान पर हम तीस अंच रखेंगे या य अंच बराबर एक्स और सी अंच रिन चार को तीस अंच से गोड़ा करने पर हमें प्राप्त होंगा एक्स और बीस अंच या य अंच बराबर एक्स और सी अंच में एक्स और बीस को घटाएंगे तो साट अंच प्राप्त होंगा इसलिए कोण A हमारे पास है X अंच ये दिया था और X कमान हमने प्राप्त किया 30 अंच तो कोण A बराबर X अंच बराबर 30 अंच उसी तरह से कोण B बराबर हमारे पास है 3 X अंच तो 3 गुणा 30 अंच बराबर 92 अंच और कोण C जो है उसका मान हमारे पास दिया है Y अंच और Y अंच का मान हमने भी निकाला है 70 अंच तो Y अंच बराबर 60 अंच तो इस तरह से कोण C बराबर Y अंच बराबर 60 अगे देखते हैं इस पश्टता तिरे भूच A, B, C, K तीनो कोरो में A, कोण ka-ma-n 9 तथ 6 दोनो कोण न्यून कोण है जिसकी माप तीसंच वा साटंच है आतहा दिया गया त्रिभुच एबीसी एक समकोण त्रिभुच है यह इस्प्रेशन का हल होगा